तो Unknown Genius की इस एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। पिछले एपिसोड के एंड में देखा था कि वो अपनी फोनिक्स बर्ड और जो भी अपनी थी भाई टीम, वो टीम और सामने अपोनेंट की टीम थी। हमारी जो टीम यहाँ पे थी ना भाई, हमारी टीम का भी लेवल दिखाया जाता है कि सबका सब यहाँ पे गोल्डन पर है, कोई गोल्डन के हाई लेवल पर है। उनका जो कंबाइंड लेवल है ना भाई, लड़ाई करने के लेवल कोई सेवन पर है, कोई छब्बीस पर है, कोई बारह पर है। और ऐसा उनका जो अपोनेंट टीम है ना, उनका सोलह है, पंद्रह है, बीस है। तो इन शॉर्ट जब कैलकुलेट किया जाता है ना, तो सामने से इसका दिमाग कहता है अपने सॉरी मॉडल का कहते हैं शिट भाई मेरा लेवल यहाँ पे अननोन का को दिखा रहा है। सामने से फोनिक्स कहती है हाँ उससे फर्क नहीं पड़ता, अगर हम अपना पूरा पावर मिला देना तो हम उनके सामने यहाँ पे कमजोर ही कहलाएंगे। सामने से साधु प्रिंसेस कहती है हाँ ये बात तुमने यहाँ पे ठीक ही बोला, उनमें जो पांच बंदे ना, पांच में से तीन बंदे यहाँ पे गोल्डन कोर के हायर लेवल के एकदम पीक लेवल पे जा चुके हैं, और जो बाकी दो है ना वो भी मीडियम पर है, और हम लोग यहाँ पे अर्ली पर भी है, हायर पे तो कम ही है, मिडल पे तो कोई है भी नहीं, तो वैसे भी हमारी जान जा सकती है। जो सुंदर लिंजू भी कहती क्या अरे मम्मी रे ड्रॉप डेड, अब क्या सामने से करे भाई, खाना खाना खाना, मुझे खाना खाना है, सामने से मर जाऊंगी हार जाऊंगी तो उससे अच्छा भी मरने से पहले एक बार यहाँ पे भरपेट खाना खा लिया जाए। और तो लिटरली दबा के खाना पेलना वहीं पे चालू कर देती है। ये जो सामने वाली टीम थी ना उसका लाल वाला वाला भी कहता है इंटरेस्टिंग भाई, एक यहाँ पे नाइन टेल डेमन फॉक्स है, सेकंडली यहाँ पे फोनिक्स भी है। जब लास्ट टाइम यहाँ पे दस हजार साल पहले बर्बादी हुई थी ना, ऐसा कहा गया था इनका खानदान खत्म हो गया, लेकिन दो हमारे सामने जिंदा खड़ी है। तो उनका एक बंदा इनके सामने आता है और वो आते ही कहता है कि वेल यार एक मौका तुमको देने हैं, सरेंडर करो और हमारे अंडर में आ जाओ, वरना तुम लोग अपने खानदान की आखिरी लड़कियां बची हुई है भाई, तुम्हारा खानदान भी खत्म हो जाएगा, तो वैसे भी सब कुछ यहाँ पे बर्बाद हो जाएगा। जो सुंदर अपनी दाई कहती भाई ऐसे कैसे हार मान जाएंगे, लड़ेंगे तुमको जहां से यहाँ पे मारेंगे। अपना स्वॉर्ड इमोर्टल यहाँ पे आगे बढ़ जाता है कि सालो भाई तुमने मुझे अंडर एस्टिमेट यहाँ पे किया है, बैंड बजा दूंगा तुम्हारी। तो जो लाल वाले वाला ना एक ही मुक्का मार के उसको उड़ा देता, क्योंकि वो लिटरली काफी हाई स्टेज पर है और स्वॉर्ड इमोर्टल उसके खिलाफ काफी ज्यादा कमजोर था। तो ये लोग भी कहते हैं वाह यह सीधा बाउंस बैक इसने किया और ढाम से इनके सामने आके भी होश हो जाता है। तो फोनिक्स कहती है कि वेल यार हमारे टीममेट तो एक पहले से नॉकआउट यहाँ पर हो गया। तो दूसरा सामने से सातवें प्रिंसेस कहती है उससे वैसे भी कोई फर्क पड़ता नहीं है, हमारे टीम का सबसे कमजोर बंदा यही था। लेकिन जो अपना ड्रैगन था भाई छोटे प्रिंसेस का बाप गुस्सा आ जाता, क्योंकि इनके बीच में दोस्ती अच्छी हो चुकी थी। जोश से चला दे तुम्हारी माँ का भाई तुमने मेरे दोस्त के यहाँ पे चोट पहुंचाया, गुस्से के मारे ड्रैगन के फॉर्म में आ जाता है और लाल वाले की ओर हमला कर देता है। सामने से वो कहता है कि वेल लोग कहते हैं साइज डजेंट मैटर, तू अपने ड्रैगन के फॉर्म में आ गया, तुझे क्या लगता है साइज बड़ा हो गया मुझे हरा देगा, ये लेन नहीं। अपने स्वॉर्ड से हमला करके उसकी बैंड बजाता है तो उसको चोट लगती है, वो भी अपनी इंसान के फॉर्म में आता है, वो कहता है डैम it, सामने से कुछ नहीं कर पाया। और तो उतने में क्या भाई छोटे फॉर्म में भी मतलब इंसान के फॉर्म में इसके पीछे आता है और कहता है तुझे क्या लगा भाई खाली तेरे ड्रैगन फॉर्म को मारेंगे, नहीं तेरी इंसानी फॉर्म को भी यहाँ पे मारेंगे। अपने जो बाकी फोनिक्स और दाई ना फाइट करने को भी तैयार थी, सातवें प्रिंसेस भी फाइट करने को तैयार थी। लिंग से कहती भाई तू बस खाती रहेगी, तू फाइट करेगी या नहीं करेगी, वो कहती बस एक पीस बचा हुआ, हाँ लो ये खा लिया, okay I am also ready. तो वो भी आगे अटैक करने के लिए बढ़ जाती है और कहती कि वाह मरने से पहले जो खाना खाए ना भाई वो खाना अगर कड़वा भी रहना तो भी काफ़ी ज़्यादा स्वीट लगता है। फाइट वाइट यहाँ पे चलो थी अपनी फोनिक्स कहती भाई मैं थोड़ी ना पीछे यहाँ पे हटूँगी, ये लो। और लिटरली ऐसे उनके बीच में लड़ाई वगैरह चालू है। तभी एक बंदा ना अपने फोनिक्स और ड्रैगन के ऊपर ढाम से हमला यहाँ पे करता है, लेकिन ये प्रोटेक्शन यहाँ पे करके अपनी भी और प्लस ड्रैगन की भी जान बचा लेती है। उन्हीं दोनों बंदों के ऊपर जिसने अटैक किया था अपनी सातवीं प्रिंसेस यहाँ पे हमला करती है और सातवीं प्रिंसेस हमला करने के बाद जमा देती है बर्फ़ के अंदर, लेकिन वो लोग बर्फ़ को भी तोड़ के यहाँ पे बाहर आ जाते हैं। जैसे लोग बाहर आते हैं ना, लाल वाला वाला कहता है कि यार बाकी बंदों का मुझे टेंशन ये, और जो फॉक्स यहाँ पर है ना यार, फॉक्स के हाथ में एक ब्रेसलेट यहाँ पर, उसका जो लेवल है ना बस नॉर्मल गोल्डन इमोर्टल पर है, लेकिन वो ब्रेसलेट इतना खास है ना कि उसका जो पावर है डायरेक्ट यहाँ पे हाई ग्रेड के जो इमोर्टल्स होते हैं ना उसमें मीडियम स्टेज पे पहुंचा देता है। यानी सबसे पहले हमें उस फॉक्स को मारना पड़ेगा तभी जाके हम बाकी बंदों को मार पाएंगे। तो उन पांचों में से एक बंदा वो मिट्टी की एबिलिटी यहाँ पे यूज कर सकता है, तो अपनी एबिलिटी यहाँ पे यूज करता है और मिट्टी के अंदर से ना ढेर सारे यहाँ पे टेंटिकल जैसे चीजें निकाल लेता है और जो भी बंदे यहाँ पे थे ना सारे बंदों को जाकर लेता भाई, अपने ड्रैगन को, स्वॉर्ड इमोर्टल को, सातवें प्रिंसेस को, या फिर जो तीसरी प्रिंसेस थी प्लस छोटी वाली फॉक्स भी उसकी जो बहन थी ना दाई की, वो भी आई थी, सबको पकड़ लेते, मतलब दाई को छोड़ के सबको पकड़ लिया जाता है। तो ये लाल वाला उसको मारता भी है और कहता है साले तेरी माँ का भाई, मैंने बोला था हमारा मेन टारगेट वो लड़की वो फॉक्स है भाई, उसको पकड़ो, उसको जहाँ से मारना है, तो उसको छोड़ के सबको पकड़ रहा है। वो बंदा कहता है मालिक वही तो कर रहा हूँ, बाकी सबको मैंने पकड़ लिया, यानी लोग चाह के भी कुछ हमारा बिगाड़ नहीं सकते और हम लोग मिल के ना अटैक करेंगे उस फॉक्स पे, उसको मार डालेंगे, ये मेरा प्लान है यार, गधे के बच्चों यार आप। ये भी कहता हाँ ये बात उन्हें ठीक बोला। तो सोच क्या रहे भाई साथियों, आके मंडो उस फॉक्स के ऊपर, तो दाई के ऊपर हमला करते हैं, दाई भी अपना ब्लेसेड यूज करती है अटैक करने के लिए, लेकिन लोग टोटल पांच बंदे थे तो ब्लेसेड के अटैक से आराम से बच जाते। एक डिवाइन रस्सी यहाँ पे थी, वो रस्सी आगे यहाँ पे फेंकते हैं और दाई को जकड़ लिया जाता है। बेचारी चाह के भी अपना पावर यूज नहीं कर पा रही थी। सातवें प्रिंसेस चिल्लाते कि अरे नहीं मिस दाई संभल के, और जो तीसरी वाली यहाँ पे थी लिंगजू, वो तो रोने लग जाती कि मम्मी रे ये यार ये कमाल का जो एक्सपर्ट है ना, ये उनकी एकदम क्लोज लड़की है, बाई चांस इनको कुछ हो गया ना तो हम लोग वैसे भी उनके हाथों से मर ही जाएंगे। फिर जो लाल वाला है ना सामने आता है, अब आते कहते हैं ये जो है ना भाई डिवाइन रस्सी, कोई ऐसी वैसी रस्सी यहाँ पे नहीं, ये एक गोल्डन इमोर्टल होता है, एक हाई ग्रेड का गोल्डन इमोर्टल होता है, उसके ऊपर ना डलुलुओ इमोर्टल आता है, डलुलुओ गोल्डन इमोर्टल आता है, उसको भी अगर रस्सी से मैंने बांध यहाँ पे दिया ना, वो लोग सामने से खुद को आज़ाद नहीं कर पाएंगे, बस एक अटैक और तेरा काम तमाम। वो अटैक करने को तैयार था, ये सब चाह के भी कुछ कर नहीं सकते थे भाई ये लोग खुद यहाँ पे झगड़े पड़े थे ना, वो लोग आंख बंद कर लेते कि नहीं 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 हमसे ये सब देखा नहीं जाएगा। फोनिक्स जो यहाँ पे थी ना उसको बहुत गुस्सा आता है, मतलब गुस्से के मारे जिससे उसको झगड़ा गया था उसको तोड़ती है, अपने फोनिक्स के रूप में यहाँ पर आती है और अटैक करने के लिए आगे बढ़ जाती है। जैसे अटैक करने के लिए आगे आती है लेकिन लेट हो चुकी थी, और जो लाल वाला था उसने चाकू लिया था और छाती के आर पर मार दिया था दाई का। लेकिन क्या अगले सेकंड मालूम चलता है कि उसके छाती के आर पर नहीं बल्कि उसके बाजू में मारा गया था, क्योंकि किसी और ने उसके ऊपर अटैक यहाँ पे कर दिया था, उसके ऊपर अटैक करके उसको बेहोश कर दिया था। उसके साथी लोग यहाँ पे देखते हैं वो हिल जाते कि अरे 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 मालिक आपको क्या हो गया भाई, आप बेहोश कैसे हो गए। तभी जो दाई के बड़े बड़े अरमान थे ना उसके अंदर से अपना नियांग फेंग बाहर निकलता है। Not really exactly Niang Feng, अगर याद है नियांग फेंग ने जाने से पहले कुछ यहाँ पे दिया था अपने हाथों से बनाकर। हाँ तो बेसिकली उसका यानी समझो छोटा सा नियांग फेंग, उसके छोटा सा नियांग फेंग यहाँ पे बन जाता है, वो बाहर निकलता है, उसी ने अटैक करके लाल वाले को बेहोश किया, प्लस जो रस्सी से बांधा गया था उसको तोड़ के दाई को भी आजाद कर देता है, दाई के सामने खड़ा हो जाता है और कहता है कि वेल मैं दाई की प्रोटेक्शन करूंगा। एंड then ये चैप्टर यहीं पे खत्म हो जाता है। तो देखते हैं भाई ये छोटका सामने से नियांग फेंग क्या करता है। तो चैप्टर खत्म, तो वीडियो भी खत्म, तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।